बड़वा नगर के एकमात्र रैन बसेरे पर कई महीनों से ताला लगा हुआ था। बंद रैन बसेरों में कचरे के ढेर लगे हुए थे, जिसकी खबर रेड नाइन न्यूज ने प्रमुखता से प्रसारित की थी। खबर के चलते ही प्रशासन हरकत में आया और रैन बसेरे को चालू करवाया।
रैन बसेरा इसलिए होता है ताकि कोई भी बेसहारा गरीब को सर्दी और बारिश में खुले आसमान के नीचे ओटलों में रात ना बितानी पड़े, मगर इसका लाभ बेसहारा गरीब लोगों को नहीं मिल पा रहा था। जिम्मेदारों की लापरवाही के चलते रैन बसेरे पर ताला लटका हुआ था तथा रैन बसेरे में कचरा भरा पड़ा हुआ था। इस समस्या की खबर रेड नाइन न्यूज ने प्रमुखता के साथ प्रसारित की थी। खबर देखकर प्रशासन जागा और रैन बसेरे का ताला खुलवाया और नगरपालिका के कर्मचारियों द्वारा साफ सफाई कर रंग रोगन का कार्य भी शुरू हो चुका है। साफ सफाई के दौरान कर्मचारियों ने बड़ी मात्रा में नगर पालिका के विभागों से जुड़े दस्तावेज निकाले। आलम यह था कि दस्तावेजों से ट्रॉली भर गई, जो कि बरसात के पानी के कारण खराब हो गए। बहरहाल जो भी हो, ये रैन बसेरा अब बेसहारा गरीब लोगों के लिए खुल गया है। उम्मीद है बारिश में भी ये खुला रहेगा। रेड नाइन के लिए लोकेंद्र परिहार की रिपोर्ट।